हेलो दोस्तों, VCE computer experts में आपका स्वागत है। आज मैं Microsoft Word में एक और विजिटिंग कार्ड बनाना सिखाऊंगा, जिसमें हम शेप, शेडो और आउटलाइन वगैरह के टूल्स यूज़ करेंगे। तो चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बैकग्राउंड तैयार करनी है, तो उसके लिए हम शेप्स वगैरह यूज़ करते हैं और इसको यहाँ से सेंटर से पकड़ के आप मिरर कर सकते हो। और ये कलर्स हैं, जो भी आपको कलर ठीक लगे आप फिल कर सकते हो। अगर इसमें कोई कलर आप भरना चाहते हो ना मिले तो फिर मोर कलर में चले जाओ, स्टैंडर्ड में चले जाओ, ये सारे कलर्स हैं। अगर आउटलाइन चाहिए तो रखो, नहीं चाहिए तो नो लाइन कर दो, ठीक है। अब मैं क्या करूँगा, यहाँ पे एक बॉक्स ड्रा कर लेता हूँ जिसके अंदर अंदर हम सारे इफेक्ट वगैरह बनाएंगे। बॉक्स को तो चलो नो फिल करके हटा सकते हो। और ये जो शेप लगाई है इसका डुप्लीकेट कर लो। डुप्लीकेट के लिए क्या करना कि बॉर्डर के ऊपर टिक करके कंट्रोल डी कर देना है। इसको यहाँ से पकड़ के घुमाओ और इस कॉर्नर के ऊपर एडजस्ट कर दो। और मान लो बीच में कोई शेप मेरे को चाहिए, ठीक है, तो ये सारी शेप्स पड़ी हैं, जो भी आप बैकग्राउंड में डिज़ाइनिंग के तौर पे लगाना चाहते हो तो लगा सकते हो, ठीक है। अगर कोई शेप आप अपनी मर्जी से लगाना चाहते हो, आपको ना मिले, ठीक, तो फ्री फॉर्म शेप के साथ आप बना सकते हो। जैसे मान लो इस कॉर्नर से यहाँ तक और फिर इस कॉर्नर से यहाँ तक, इसको क्लोज कर देना। तो मेरे को ये शेप चाहिए तो मैं इसको भी फिल कर सकता हूँ। आउटलाइन हटाना है तो नो लाइन। कोई टेक्स्ट वगैरह लिखना है तो आपको सीधा नहीं लिखना है, ठीक है। जो आप सीधे सिंपल टेक्स्ट लिखोगे आप उसको मूव नहीं करा पाओगे। इंसर्ट में जाके ये रहा text box, draw text box लेके यहाँ पे भी टेक्स्ट लिखना है, वहाँ पे एक बॉक्स बना लो और जो कुछ भी लिखना है आप अपनी वर्डिंग यूज कर सकते हो। जैसे मेरे को लिखना है जगदीप सिंह और यहाँ पे उनकी डेजिग्नेशन लिखनी है एडवोकेट। बॉक्स का साइज जितना आपको छोटा बड़ा करना है तो यहाँ से कर लो। अगर टेक्स्ट का साइज बड़ा करना है तो ये इंक्रीज फॉन्ट साइज है, यहाँ से आप टेक्स्ट का साइज बड़ा कर सकते हो। और ये हमारी फॉन्ट की लिस्ट है, यहाँ से आप अपनी मर्जी के फॉन्ट भी लगा सकते हो, ठीक है। मान लो ऊपर वाली लाइन को मेरे को यही फॉन्ट लगाना है और नीचे वाली लाइन को और लगाना है, तो आप सेलेक्ट करके फॉन्ट चेंज कर सकते हो।
ठीक है जी। और इनकी अलाइनमेंट में पीछे से बराबर करना है तो यहाँ इसको राइट अलाइन टिक करके अलाइनमेंट राइट साइड कर दो। अब इसमें कलर आ गया है तो शेप फॉर्मेट में जाके शेप फिल पे टिक किया, यहाँ पे नो फिल करना है और आउटलाइन के ऊपर टिक करके नो आउटलाइन करना है, तो आपकी आउटलाइन हट जाएगी। और अगर इन दोनों लाइन में गैप कम करना है तो होम के अंदर यहाँ पे लाइन का स्पेस कम करने के टूल है, इसको आप रिमूव स्पेस कर दो तो उनका गैप भी कम हो जाएगा। अगर सेम टू सेम कोई दूसरा इसके साथ का टेक्स्ट लिखना है तो कंट्रोल डी से पहले डुप्लीकेट कर लो, फिर यहाँ पे लिखना है उसको आप एडिट कर लो। जैसे मान लो यहाँ पे मेरे को मोबाइल नंबर देना है, ठीक है, तो देखिए एक लाइन में नहीं आ रहा तो मैं यहाँ से बॉक्स थोड़ा बड़ा कर लूँगा, दूसरी लाइन में दूसरा। अब दोनों का सेम फॉन्ट रखना चाहता हूँ तो कलर कॉपर ब्लैक फॉन्ट लेके आप सेम टू सेम फॉन्ट लिख सकते हो। और अगर कोई फैंसी वर्ड लिखना है जैसे वर्ड आर्ट से लिख सकते हो, ये सिलेक्ट नहीं होना चाहिए, खाली जगह के ऊपर क्लिक करके फिर आपको वर्ड टूल लेना है, तो ऐसे टूल आएगा। क्या लिखना है आपको इसमें सिलेक्ट करके कैप्स लॉक ऑन करके जो भी लिखना है लिख दो, ठीक है। अब इसका भी आप फॉन्ट चेंज कर सकते हो, ठीक है। यहाँ से आप इसके अक्षर बोल्ड कर सकते हो, साइज छोटा बड़ा करना है तो यहाँ से घटा बढ़ा सकते हो, ठीक है। अगर मान लो आप चाहते हो कि मेरे को बॉक्स में पूरे के पूरे अक्षर चाहिए तो शेप फॉर्मेट में ये वाले जो टूल्स होते हैं ये टेक्स्ट के लिए हैं। यहाँ पे टेक्स्ट इफेक्ट पड़े हैं, ये रहा ट्रांसफॉर्मेशन टूल, आप इसको रैप कर दो तो जितना आपने बॉक्स बनाया है वो उस बॉक्स में बिल्कुल फिट हो जाएगा। कलर कहाँ से करना है, यहाँ से, जैसे डार्क ब्लू कलर करना है, आउटलाइन मेरे को ब्लैक रखनी है, ठीक है। कोई इसको इफेक्ट देना है जैसे शेडो वगैरह रिफ्लेक्शन, तो यहाँ से आप दे सकते हो। मान लो मेरे को ये वाला शेडो इफेक्ट देना है तो पीछे नीचे शेडो इफेक्ट आ गया। और अगर शेडो की कुछ प्रॉपर्टीज चेंज करनी है तो ये शेडो ऑप्शन है और साथ में खुलेंगे। ये ट्रांसपेरेंसी है, यहाँ से ट्रांसपेरेंसी बटा बढ़ा सकते हो, यहाँ से साइज बड़ा छोटा कर सकते हो, ठीक है। अगर कोई गलती हो जाए तो इमीडिएटली आप कंट्रोल जेड करके हटा भी सकते हो, ठीक है। ये वाले सारे शेडो के टूल्स हैं।
और ये ब्लर टूल है, इसको कितना ज़्यादा ब्लर करना है, अगर आपको सॉलिड रखना है, ठीक है, आप इसकी वैल्यू यहाँ से कम ज़्यादा करके सेट कर सकते हो। और एक अक्षर और इंसर्ट करना तो मैं टेक्स्ट बॉक्स ले लेता हूँ, ड्रा टेक्स्ट बॉक्स करके यहाँ पे एक बॉक्स बना लिया, इसमें लिख दिया कंप्यूटर एक्सपर्ट्स। और ये साइज कमांड है, साइज से साइज बड़ा कर लो और यहाँ से फॉन्ट चेंज कर लो, इसको बिल्कुल इसके साथ एडजस्ट करो। और ये कमांड मैंने पहले भी कराई है, नो फिल और नो आउटलाइन, दोनों को नो फिल नो आउटलाइन कर देना है। यहाँ पे इसको डिवाइडर से डिवाइड करना है तो शेप में जाके लाइन टूल लगाओ, लाइन टूल को शिफ्ट के साथ लगाना है ताकि लाइन सीधी लगे। ये आउटलाइन टूल के ऊपर लाइन की प्रॉपर्टीज पड़ी हैं, किस कलर की लाइन लगानी है, जैसे मान लो मेरे को ऑरेंज कलर लगाना है जहाँ पिंक कलर लगाना है, ठीक है। ये लाइन की पड़े हैं, स्टाइल पड़े हैं, थिक थिन पड़ा है लाइन, और ये लाइन की विड्थ है, जितनी आप इसकी विड्थ बढ़ाओगे उतना ही स्टाइल उसका शो होने लगेगा, ठीक है। डुप्लीकेट करना है तो कंट्रोल डी करके, ठीक, यहाँ पे भी लगाना है आपको, वो आप लगा लो। और नेक्स्ट में मेरे को लिखना है एड्रेस वगैरह, तो सेम इंसर्ट के ऊपर गए, टेक्स्ट बॉक्स। अगर तो इफेक्टिव लिखना है, कोई बढ़िया सा टेक्स्ट लिखना है स्टाइलिश, तो वर्ड आर्ट यूज़ करो। अगर सिंपल फॉन्ट में लिखना है तो ड्रा टेक्स्ट बॉक्स करके ऐसे एक बॉक्स बना लो और उसमें लिखना शुरू कर दो। फोटो एडिटिंग लिखना है, एक लाइन में लिख के एंटर करके दूसरी लाइन में चले जाओ। वहाँ पे अगर आपको थोड़ी जगह छोड़ के लिखना है तो स्पेस दे लो।
ऐसे ही फिर अगली लाइन में एंटर किया तो टैब प्रेस करके टैब के आगे चले जाओ। तो मान लो मेरा टेक्स्ट सिर्फ इतना ही है और इसको भी मैं टैब की प्रेस करके थोड़ा आगे लेके बिल्कुल एक जैसा कर लूँगा। अब सबसे पहले तो लाइन का गैप है, इसको आप यहाँ से रिमूव स्पेस के साथ कम कर सकते हो। ये साइज कमांड है, साइज बड़ा छोटा करने के लिए। अगर हेडिंग को भी बड़ा छोटा करना तो यहाँ से आप करके इसको बोल्ड अंडरलाइन कर सकते हो। और ऐसे ही ये पीछे वाले जो अक्षर हैं इनको भी आप बोल्ड कर लो। अगर फॉन्ट का स्टाइल चेंज करना है तो ये नॉर्मल ये है टाइम्स न्यू रोमन। अब इसके पीछे भी कलर शो हो रहा है तो शेप फिल में जाके नो फिल, आउटलाइन के ऊपर जाके नो लाइन। तो ये हमारा सेंटर वाला टेक्स्ट आ गया। नीचे भी आपको कुछ लिखना है, ठीक है। अगर तो सेम प्रॉपर्टीज रखनी है तो कॉपी कॉपी पेस्ट कर लो, control C copy, control V paste। जैसे यहाँ पे लिखना ऑफिस का एड्रेस 7474 street number 8, Daba colony, Kartar एंटर मार के चौक नियर हरकृष्ण स्कूल और ब्रैकेट में आप स्टेशन लिख दो लुधियाना, शॉर्ट फॉर्म LDH। तो देखिए दोस्तों अंडरलाइन सभी के ऊपर आ गया। तो यहाँ आपको अंडरलाइन नहीं चाहिए, सिलेक्ट करके यहाँ से अंडरलाइन बंद कर दो। साइज बड़ा रखना है तो यहाँ से साइज बड़ा कर सकते हो। फॉन्ट चेंज करना है तो ये फॉन्ट चेंज कर सकते हो। <clears throat> जैसे 16 पॉइंट साइज है, मैं 14 रखना चाहता हूँ तो ये 14 हो गया। <clears throat> अगर साइज बड़ा अपनी मर्जी से सेट करना तो आप लिख के भी एंटर करके सेट कर सकते हो। तो देखिए दोस्तों हमारा मैटर तैयार हो गया है। साइड में अब लोगो रह गया है। तो लोगो के लिए सबसे पहले शेप में से जाके एक सर्कल बना लो। सर्कल बिल्कुल राउंड होना चाहिए, तो उसके लिए आपको शिफ्ट बटन प्रेस करके सर्कल बनाना है। कलर यहाँ से दे दो जो भी चाहिए, ऑरेंज देना है, आउटलाइन भी ऑरेंज रखो, ठीक है। और आउटलाइन के अंदर वेट कमांड में अंदर मोर लाइंस पड़ी हैं, यहाँ से लाइन को डबल करके थोड़ी सी विथ यहाँ से बढ़ा दो। अब डुप्लीकेट कर लो। डुप्लीकेट करके इसको इसके बाजू में एडजस्ट करना है। एक डुप्लीकेट और कर लो, उसको दूसरी तरफ एडजस्ट करो, ठीक है। ये लोगो का फ्लावर रेडी हो गया। इसके ऊपर अब सेंटर का नाम लिखना है, विश्वकर्मा कंप्यूटर एक्सपर्ट का शॉर्ट फॉर्म VCE लिखना है। तो मैं टेक्स्ट बॉक्स यूज़ कर लूँगा। यहाँ पे टिक किया, ड्रॉ टेक्स्ट बॉक्स के ऊपर टिक किया, एक बॉक्स बनाया, पहले उसके ऊपर लिख दो V, ठीक है। यहाँ से साइज बड़ा करके अक्षर बोल्ड कर लो।
सबसे पहले शेप फिल में जाके नो फिल, फिर आउटलाइन पे आके नो लाइन, और ये रहा टेक्स्ट कलर वाइट। इसको आप बॉर्डर के ऊपर टिक करके बीच में एडजस्ट कर लो और यहाँ से आपको जितना भी साइज चाहिए उतना ही रखो। इसके लिए डुप्लीकेट करना है कंट्रोल डी से और सी लिख लो, एक डुप्लीकेट और करो कंट्रोल डी करके, और यहाँ पे दूसरा टेक्स्ट ई लिख लो। तो देखिए हमारा लोगो रेडी हो गया। तो इसके ऊपर VC लिखना था, वो लिखा गया। तो देखिए दोस्तों, ऐसे आप सिंपलेस्ट से simple visiting card Microsoft Word में भी तैयार कर सकते हो। अगर आपको सारी की सारी शेप यूज़ करनी आ जाए तो आप अपनी मर्जी से कुछ भी बना सकते हो, कोई भी डिज़ाइन बना सकते हो। तो दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो प्लीज़ इसको लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा। Thank you दोस्तों।